बच्चे, आज के इस वीडियो लेसन में हम पढ़ते हैं, मैंने कहा था हम विस्तार से पढ़ेंगे इसी गद्यांश को, किस तरह से चर्चा करनी है। आप देख रहे हैं वस्तु परक प्रश्न प्रश्न एक, जो आपके पास जो क्वेश्चन पेपर में पूछा जाएगा, और दस गुणा एक अर्थात एक एक अंक के दस प्रश्न हैं जिन्हें आपको करना है, और वैकल्पिक प्रश्न होंगे जिनके विकल्पों को आपको पढ़ने के उपरांत सही विकल्प को चुनना है। जैसा कि मैंने कहा था कि हम अपठित गद्यांश को नहीं पढ़ेंगे, पहले किसे पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे इसके प्रश्नों को। तो सबसे पहले जैसे ही आपके पास पेपर आया, आपने आगे बढ़े प्रश्नों की तरफ। उपरोक्त गद्यांश किस विषय वस्तु पर आधारित है? दूसरा प्रश्न, पूर्णबंदी लागू क्यों की गई? फिर हम में बुजुर्गों, बच्चों और बुजुर्गों की चिंता क्यों है? स्कूली शिक्षा को जारी रखने की कोशिश क्यों की जा रही है? ऑनलाइन शिक्षा एक चुनौती कैसे? शिक्षकों ने तकनीक को खुले दिल से क्यों सीखा? उसके ऑप्शन हमारे पास देखिए, ऑप्शंस को हम नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ क्वेश्चंस को पढ़ रहे हैं। महामारी के समय में भी शिक्षकों ने शिक्षक होने का बोध कराया, कैसे? जीवन की सहजता को बाधित होने से, जीवन की सहजता के बाधित होने से आप क्या समझते हैं? भारत में नियम कानून लागू करना चुनौती क्यों है? फिर आखिरी प्रश्न क्या है, लोगों के जीवन में ऊहापोह की स्थिति कैसे आ गई? तो चलिए हम किस पे चलेंगे, अपने गद्यांश पर। गद्यांश कैसे है, शुरू करेंगे इसे पढ़ना। दुनिया शायद अभी तक के सबसे बड़े संकट से जूझ रही है। मौजूदा दौर की महामारी ने हर किसी के जीवन में हलचल मचा दी है। इस महामारी ने जीवन की सहजता को पूरी तरह बाधित कर दिया है। भारत में इतनी अधिक आबादी है कि इसमें किसी नियम कायदे को पूरी तरह अमल में लाना अपने आप में एक बड़ी चुनौती है। इसमें महामारी के संक्रमण को रोकने के मकसद से पूर्ण बंदी लागू की गई। आ देखिए यहाँ पर दो प्रश्नों के उत्तर मिले हमें। यहाँ पर आया एक प्रश्न का उत्तर और दूसरा कि जो सहजता वाला जो क्वेश्चन आया था वहाँ पर। इसे कमोबेश कामयाबी के साथ अमल में भी लाया गया, लेकिन सच यह है कि इस महामारी ने से हम जूझ रहे हैं, उसे लड़ने में मुख्य रूप से हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता ही बड़ी भूमिका है, कि जो है बड़ी भूमिका है। लेकिन असली चिंता बच्चे और बुज़ुर्गों की हो आती है। अब देखिए यहीं पर आंसर मिला है हमें एक और क्वेश्चन का। क्यों चिंता होती है? क्योंकि उनके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कम होती है। इस मामले में ज़्यादातर नागरिकों ने जागरूकता और सहज बोध की वजह से ज़रूरी सावधानी बरती है, लेकिन इसके समानांतर दूसरी कई समस्याएँ खड़ी हुई हैं। मसलन आर्थिक गतिविधियाँ जिस बुरी तरह प्रभावित हुई हैं, उसने बहुत सारे लोगों के सामने संकट और ऊहापोह की स्थिति पैदा कर दी है। एक तरफ़ नौकरी और उसकी तनख्वाह पर निर्भर लोगों की लाचारी यह है कि उनके सामने आश्वासन था कि नौकरी से कहीं निकाल ना दिया जाए, वेतन नहीं रोका जाएगा, वहीं उनके सा, साथ हुआ उल्टा। ये आश्वासन दिया गया था कि आपको नौकरी से नहीं निकल, लेकिन जब ये चीज़ आई तो उन्हें नौकरी से तनख्वाह तो दूर की बात है, उन्हें नौकरी से ही निकाल दिया गया। नौकरी गई, कई जगहों पर तनख्वाह नहीं मिली या कटौती की गई और किराए के घर तक छोड़ने की नौबत आ गई। इस महामारी का दूसरा असर शिक्षा जगत पर पड़ा। उसका तार्किक समाधान कैसे होगा यह लोगों को के लिए समझना मुश्किल हो रहा था। खास तौर पर स्कूली शिक्षा पूरी तरह बाधित होती दिख रही थी। यूँ इसमें किए गए वैकल्पिक इंतजामों की वजह से स्कूल भले बंद हों, लेकिन शिक्षा को जारी रखने की कोशिश की गई। स्कूल बंद होने पर बहुत सारे शिक्षकों को वेतन की चिंता प्राथमिक नहीं थी। चिंता किस चीज़ की थी? बच्चों के भविष्य की चिंता उन्हें सता रही थी। हालाँकि एक खासी तादाद उन बच्चों की है जो लैपटॉप या स्मार्टफ़ोन के साथ जीते हैं, लेकिन दूसरी ओर बहुत सारे शिक्षक ऐसे भी हैं जिन्हें कंप्यूटर चलाना नहीं आता। उन सब के सामने चुनौती है ऑनलाइन कक्षाएँ लेने की। सबने हार नहीं मानी और तकनीक को खुले दिल से सीखा। इस तरह फ़िलहाल जो सीमाएँ उसमें पढ़ाई गई, लिखाई उसमें पढ़ाई लिखाई जारी रखने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही है। जनसत्ता में यह अंश छपा था, वहाँ से इसे लिया गया और अपठित आपका गद्यांश बनाया गया। तो अब क्या आया? उपरोक्त गद्यांश के किस विषय वस्तु पर आधारित है? तो आप देखिए किस पर है? महामारी का प्रभाव, जो पूरा प्रभाव बताया गया। पूर्णबंदी लागू क्यों की गई? क्योंकि लोगों द्वारा, ये जो लोगों की जो है आवाजाही रोकने के कारण, नियम को लागू करने के कारण, लोगों द्वारा नियम नहीं मानने के कारण सबसे पहला वाला सबसे उत्तम है। संक्रमण को रोकने के लिए, उसकी रोकथाम के लिए पूर्णबंदी लॉकडाउन किया गया। हमें बच्चों और बुज़ुर्गों की चिंता क्यों है? कमज़ोर और अक्षम है? नहीं।
अधिक बीमारी होने के कारण नहीं, बीमारी का अधिक प्रभाव पड़ने के कारण नहीं, उनकी क्या प्रतिरोधक क्षमता जो है उसका अभाव होता है। उसके बाद स्कूली शिक्षा को जारी रखने की कोशिश क्यों की जा रही है? क्योंकि यहाँ प्राइवेट स्कूलों का दबाव नहीं, शिक्षा जारी रखने के लिए, बच्चों की चिंता के लिए, शिक्षकों के वेतन के लिए। तो यहाँ क्वेश्चन क्या है? स्कूली शिक्षा को जारी रखने की कोशिश क्यों की जा रही है? बच्चों की चिंता के लिए कारण या शिक्षा जारी रखने के लिए? बच्चों की चिंता कारण कि बच्चे क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, अगर इतना समय अंतराल आ जाएगा तो बच्चे बहुत कुछ भूल जाएंगे। ऑनलाइन शिक्षा एक चुनौती कैसे है? क्यों? क्योंकि तकनीकी रूप से योग्य नहीं होना, तकनीकी रूप से नहीं जानते कि कैसे चलेगा सब कुछ। उसके बाद शिक्षकों ने तकनीक को खुले दिल से क्यों सीखा? उन्होंने सीखा बच्चों की चिंता कारण, बच्चों के लिए कि किस तरह से उन्हें सिखाएं, उसके लिए उन्होंने सारी सारी चीज़ें सीखी। महामारी के समय में जब शिक्षकों ने शिक्षक होने का बोध कैसे कराया? उन्होंने तकनीक को सीखने की हिम्मत द्वारा ये बोध कराया कि वह एक शिक्षक हैं। जीवन में सहजता को बाधित बाधित होने से आप क्या समझते हैं? जब जीवन में कोई संकट उत्पन्न होता है तो सहज जो जीवन चल रहा है, एक इजीली जो इजी गोइंग जीवन था, जो लाइफ स्टाइल था, वो बाधित होता है। तो वो क्या है? संकट जब उत्पन्न होता है उसके कारण वह सहजता खत्म हो जाती है। भारत में नियम कानून लागू करना चुनौती क्यों है? क्योंकि यहाँ नियम कानून की समझ नहीं है लोगों में। लोग सोचते हैं क्यों क्यों लॉकडाउन कर दिया गया, अच्छा खासा चल रहा था, बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध किया। आखिरी प्रश्न आता है, लोगों के जीवन में ऊहापोह की स्थिति कैसे आई? कैसे आई? आर्थिक गतिविधियां ठप हो जाने से। ठीक है बच्चे, आज के इस लेसन प्लान में इतना ही। आज के इस वीडियो लेसन में।